Hello friends and welcome to my channel. आज हम बनेंगे meethi boondi. meethi boondi बनाने में थोड़ा सा डिफिकल्ट मेथड होता है, बहुत लोगों से अच्छी बूंदी नहीं बन पाती, तो आज मैं आपको जिस मेथड से बताऊंगी आप अपने घर में बूंदी आराम से बना सकते हैं। हमने जो ये बूंदी बनाई है, पहले ये जो नॉर्मल बूंदी है, आप इसमें करी पत्ता डाल के आप इसको नमकीन बूंदी के तौर पे भी खा सकते हैं और चाहे तो आप इसको चाशनी में डाल के meethi boondi के तौर पे भी खा सकते हैं। सो चलिए बनाते हैं आसान तरीकों में meethi boondi.
meethi boondi बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे चाशनी। तो यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें मैं डालूंगी एक कप चीनी और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। यही इसका रेशियो है। अगर आप एक कप चीनी डाल रहे हैं तो आप उसमें आधा कप पानी डालिएगा। अब हम इसको हाई फ्लेम में रख देते हैं और करीबन पाँच से सात मिनट तक इसको अच्छी तरीके से बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारी जो चाशनी है वो एक तार की ना हो तब तक हम इसको इसी तरह रहने देते हैं। तो इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे हमारी चीनी अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो चुकी है और हमारी चाशनी एकदम अच्छी तरीके से बन चुकी है। तब मैं इसको रख लेती हूँ साइड में और थोड़ा इसको रूम टेम्परेचर में हम आने देते हैं। यहाँ पे एक मिक्सिंग बोल में मैंने ले लिया है एक कप ग्राम फ्लोर मीन्स बेसन। इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी। पानी में आधा कप वो भी थोड़ा-थोड़ा करके डालूंगी, एक साथ आधा कप पानी हम नहीं डाल देंगे। इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। बूंदी के लिए जो ये बैटर होता है ये हमारा बहुत थिन नहीं होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो हम पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। एक साथ सारा पानी डालने से हमारी जो ये बैटर है ये अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। देखिए इसका जो बैटर है बिल्कुल इसी तरह होना चाहिए, ना ज़्यादा थिन ना ज़्यादा थिक, और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। अब मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच तेल के। तेल हम इसलिए डालते हैं ताकि जो हमारी बूंदी है ना वो अंदर से सॉफ्ट बने। तेल डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमारा बूंदी का बैटर एकदम तैयार है। तो चलिए बनाते हैं इसकी बूंदी। बिल्कुल इसी तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। बूंदी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है तेल। तेल हमारा बहुत ही अच्छा गर्म होना चाहिए, जैसे हम पूड़ी बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह गरम तेल। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तेल एकदम गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे मैं लूँगी छन्नोटा। छन्नोटे की मदद से अगर हम ये बूंदी बनाएंगे तो बहुत ही इजी तरीके में बन जाएगी और बहुत ही अच्छी बनेगी। तो हम एक छन्नोटा ले लेते हैं। अब जो हम छन्नोटा ले रहे हैं उसके जो होल्स है ना वो मोटे-मोटे होने चाहिए। छोटे-छोटे होंगे तो बूंदी का शेप बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। इसमें हम डालेंगे हमारा बैटर और ये देखिए हमारी बूंदी, इसको हम थोड़ा तेल से ऊपर रखेंगे। अगर हम तेल के एकदम पास रखेंगे तो क्या है ना, हमारी बूंदी सब एक ही जगह चिपक जाएगी और एक मोटी सी बूंदी टाइप बन जाएगी। तो हमको जो ये वेसल है छन्नोटा, इसको तेल से थोड़ा ऊपर रखना है। इसको ऊपर से हम ज़रूर हिलाते रहेंगे, बिल्कुल इसी तरह। अब ये जो हमारी बूंदी हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाती तब तक। हमको इसको ब्राउन नहीं करना है, हमको इसको सिर्फ क्रिस्पी करना है। तो जैसे ही आपको लगे ये क्रिस्पी हो गई तो आप इसको निकाल लीजिएगा। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है, एकदम बाहर की बूंदी जैसा। यहाँ पे ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है, क्रिस्पी हो चुकी है। तो अब मैं इसको निकाल लेती हूँ एक किचन टाल में। बिल्कुल उसी तरह हम दूसरा भी प्रोसेस करेंगे। छनोटे में डालेंगे हमारा बैटर और ऊपर से हम इसको हिलाते रहेंगे। छनोटे को थोड़ी कढ़ाई से हम ऊपर रखेंगे, नहीं तो क्या है ना इसके सारे लम्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो आप छनोटा ले रहे हैं ना, इसके जो होल्स है वो थोड़े बड़े होने चाहिए। छोटे होल्स होने में ना तो ये बूंदी नीचे गिरेगी और बूंदी का शेप बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो इसी तरह में हम हमारी सारी बूंदी बना लेते हैं। इस तरीके से अगर आप बूंदी अपने घर में बनाएंगे तो ये बहुत ही इजी मेथड है और बहुत ही अच्छी तरीके से बन जाएगी। तेल हमको एकदम गर्म रखना है। अगर हम तेल थोड़ा ठंडा या मीडियम रखेंगे तो क्या है ना, हमारी ये जो बूंदी है वो बिल्कुल ऑयली बनेगी और बहुत ज़्यादा इसके अंदर तेल होगा, इसलिए तेल हमको बहुत ज़्यादा गर्म ही रखना है। अब हम इस वाली बूंदी को भी अच्छी तरीके से फ्राई होने देते हैं।
यहाँ पे हमारी बूंदी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। हमको इसको ब्राउन नहीं करना है, इसका जो कलर है वो बिल्कुल इसी तरह का होना चाहिए। तो अब मैं इसको निकाल लेती हूँ उसी किचन टाल में और इसी तरह हम हमारी जितनी भी बूंदी का बैटर बचा हुआ है हम सारी एक साथ बना लेंगे। तो इसको निकाल लेते हैं हम। अब ये देखिए हमारी बूंदी एकदम तैयार है। तो ये हमारी नमकीन बूंदी तैयार है। आप इसमें कड़ी पत्ता डाल के इसको इसी तरह भी खा सकते हैं। हम बना रहे हैं meethi boondi, तो इसको हम रख लेते हैं साइड में। यहाँ पे जो हमारी चाशनी है वो एकदम तैयार हो चुकी है। इसको मैंने एक बोल में डाल दिया है। इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच फ्रूट कलर। इससे क्या है, जो बूंदी का जो कलर होगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। फ्रूट कलर डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और अब हम हमारी बूंदी को इस चाशनी में डाल लेते हैं। अब करीबन 10 मिनट तक हम इसको इसी तरह रहने देते हैं ताकि जो हमारी बूंदी है उसमें हमारी चाशनी अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए और हमारी बूंदी अंदर तक चाशनी को ले ले। तो करीबन 10 मिनट के लिए हम इसको इसी तरह छोड़ देते हैं। इसी शुगर सिरप में हम काजू भी डाल देंगे और आप चाहें तो आप इसमें रोज़ के पेटल्स भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी बूंदी एकदम तैयार है। जैसे ही इसमें चाशनी सोख हो जाएगी तो इसका कलर और भी निखर के आएगा। तो आप इस तरीके से बूंदी की रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
फ्रेंड्स, हमारी दोनों तरह की बूंदी बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप ये बूंदी अपने घर में ज़रूर बनाना, बहुत ही इजी तरीके में मैंने बताई है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको मिले मेरी वीडियो सबसे पहले। बाय, वापस मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ।